तो दोस्तो आज हम मसाला चाच बनाने जा रहे हैं जो सर्दियों में अगर आप ठंडी चाच या नॉर्मल चाच भी नहीं पीते हैं तो आप इसको जो है कुछ इस परकार से मोडिफाई करके पी सकते हैं जिसके आप कुछ सर्दी चुकांगे बिलकुल भी दिक्कत नहीं और करीब 1.5 लीटर चाच लिए है और एक कड़ाई चड़ाई है जिसके अंदर आपको थोड़ा सा जो है तेसी गी गरम करना है बरतन को आपको जो है काफी गरम कर लेना है थोड़ा सा तप तपाया हुआ और जब थोड़ा सा जो आपने गी डाला था गरम हो जाए तो इस बर्तन के अंदर जो मारी 1.5 लीटर छाथ है वो आपको डाल देनी हो और जो गेस है तुरंते आप बंद कर दीजिए इस बर्तन की जो गर्माट है उससे आपकी जो छाच है वो थोड़ी सी नॉर्मल गरम हो जाएगी और बहुती शांदर पीने लाइक हो जाएगी वापस से इसको आपको उसी बर्तन में खाली कर देना है इसके अंदर आपको मिलाना है काला नमक करीब एक चुटकी पिसा हुआ जीरा हमें डालना है आप देख सकते हैं करीब एक से दो चुटकी इसके अलावा हमें डालना है सुका हुआ पूदिना करीब एक दू चुटकी थोड़ा सामे डालना है साधा नमक एक चुटकी हमारे पास जो है भुना हुआ जीरा है थोड़ा सा वह भी आपको डाल देना है और इन सभी मसालों को आपको इसके अंदर जो है अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है और पिच्च मत बोलता है आता हrit कर देना है